इस बार देपालपुर के प्रशाशन ने नालियों पर जमें बरसों से अतिक्रमन एवं शाश के जमीन पर रखी गई गुम्टियां हटाने की कारवाही की है यह कारवाही देपालपुर नगर के बेटमा रोड से शुरू हुई जो की बेटमा ना का तहसील रोड खाड़ी वा चमन चौराह तक की गई है वही नगर के चमन चौराह से लगा कर इंदोर नाका रोड बस चैन मंगलेश्वर मार्ग गौतमपुरा रोड बनेडिया नाका भोई महला मुख्य बाजार बढ़वाली गली तिलक मार्ग तक कारवाही शेश रही है इस कारवाही को पूरा करवाने में SGM प्रतुल चंदु सिन्हा, SGOP रात्म कुमार रोय, तहसीलदार अवदेश शतुलवेडी, नगर परिसत सीमो चंद्र शेखर सोनेस, टी आई गौपाल परमार, नगर परिसत की सैनेट्री इंस्पेक्टर सैलेश कुराडिया, योगेश सोलन की आदी मौझूद थे, जिन अतिक्रमन कारियों ने नालियों पर अतिक्रमन शाष के जमीन पर गुम्टियां रख रखी थी, उनके पेट पर लात पढ़ने के कारण प्रशाशन वा नेताओं को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, और मांग कर रहे हैं कि अगर यहां कारवा ही पूरे नगर में, पूरे बाजार में हुई तो निस्पक्ष कारवाही कह पाएंगे, नहीं तो निताओं के दवाप में कारवाही अधुली छोड़ दी गई, तो हम उसका पुर्जोर पिरोत करेंगे. यह जनता दे कि इनको भुकत ना पड़ेगा, तो यह यहां पर जो आज घुम्टियां अटाई गई, अतिकरमन अटाया गया, लाखों के रुपे का नुक्तान किया गया है, यह गलब है. देपालपूर में नगर परिशत, देपालपूर के मात्यम से, जितने भी आस्थाई सरूप के अतिकरमन थे, सभी को सूचना दे गई है, लगातार अनॉंसमेंट हुआ है, और हम लोगों ने सुचित कर दे के बाद, आपने देखा होगा, कि लोगों ने स्वेक्षा से अति इस्तिती होती है, हम लोग सहयोग भी कर रहे हैं, और जहां पर आवसकता हो रही है, वहां पर हमें तोड़ना भी पढ़ रहा है, तो वो सारे अतिकरमन हम लोग हटा रहे हैं मत्यप्रदेश की लगतार खबरों से जोड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और साथ ही हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें मत्यप्रदेश के कई जिलोबा तहसीलों में समवार दाता नियुक्त करना है, हमसे जोड़ने के लिए स्क्रीन पे दिये गए नंबर पर संपर्द करें